तो गाइस आपका स्वागत है को कि गडिया में आज हम बनाएंगे खस्ता कचोड़ी देखिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम कचोड़ी बनाना इसके लिए हमने चार से पांच आलू ले लिए हैं इनको मैस कर लेंगे अच्छे से और अब हम इने फ्राइ करेंगे इसके लिए हम एक चमचा ओयल ले लेंगे कि अच्छे से गरम कर लेंगे और इसमें हम एक चमच जीरा डाल लेंगे जीरे को अच्छे से भूल लेंगे ब्राउन होने तक और हाप्ती स्पून हम इसमें अजवाइन डालनी है और गैस को मंदी कर देंगे और यह तीन हमने गिरीन चीडी ले लिए कट करके इज़ि को भी अच्छे से भूल लेंगे अब इसमें आलू डाल लीगे हुआ है ए वालू कौं हम Tábère को हम इन सारे आलों को डालकी से मिक्स कर लेंगे ओ कि आलेम को भी अच्छे से मैस कर लें ताकि इन में कोई काठे ना रहे अब इसमें मसाली डाल लेंगे है इसमें हम आप टीस्पून रैड चिली पाउडर लेंगे हाप टी स्पून इसमें तर्मिरिक पाउडर लेंगे हाप टी स्पून गरम मसाला और एक चम मसी नमक और हाप टी स्पून जांट मसाला इन अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को मंदी रखें ताकि आलू हमारे जले ना इन अच्छे से मिक्स कर लें देखिए पिठी में किता अच्छा कलर आया हमारी में इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आलू को अच्छे से मैस कर लेंगे यह देखिए ठेमारी रेडी हो चुकी है इसे हम निकाल लेंगे और इसे हम ठंडी होने के लिए रख देंगे अच्मिंट के लिए तब तक हम आटा गूंद लेंगे हमने एक काप आटा ले लिया है और एक चमच इसमें नमक डाल लेंगे नमक को मिक्स कर लेंगे और दो चमच हम इसमें ओल डालेंगे और डालने से हमारी कचोड़ी खस्ता बनती है तो इसमें जरूर डालें आटे में गूंदने से पहले देखिए और पॉल हमने मिक्स कर लिया है अब इसमें में कप पानी ले लेंगे और पानी से हम आटे को गूंदेंगे आटे को ओमें जज़्यादा टाइट नहीं कूंदना है अगर ओमें तो डंड 더 डेला ही गूंदना है अगर आटा हमारा टाइट से मेंगे तो कचोड़ी हमारी फट आ जाएंगी और व कच्छिसी फूल ही ? और अगर कचोड़ी फूलेंगी नहीं तो फिर वो खसता कचोड़ी नहीं बनेंगी तो आटा हमें ढेला ही गुंदना है तो इसमें हमारा हाफ कप पानी ही यूज हुआ है और देखिए आटे को हमने थोड़ा ढेला ही गुंदना है अजय अच्छे से गुंदने देखिए आटा गुंदन चुका है इसमें हमें एक चमच ओयल और डालेंगे ताकि आटा हमारा हाथ चुपके ना हाथों पर इसे हम 10-5 मिट के लिए रखतेंगे उठा के धक्कल और देख इसमें धनिया मिला देंगे तरिया को अच्छे से मिक्स कर लें कि देखिए धनिया मारा मिक्स हो चुका है और अब हम कचोड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए हमने एक लोई ले लिया इसे बेल लेंगे इसमें अब हम पित्थी भरेंगे पित्थी हमें एक गोला बना लेना है और इसे साइडों से हमें थोड़ा-थोड़ा करके मोड के इसे हमें बंद करना है और जो आटा हमारा बचेगा उपर से उसे हम निकाल लेंगे देखिए आटे को हम निकाल लेंगे जो एक्स्टा अटा है और इसे अच्छे से बंद कर लेंगे और इसे हमें बेलन से नहीं बेलना है इसे हम हतेली हतेलियों से दवा कर इसे हमें गोल करना है और हलकी हास से ही से हमें मैज करना है ताकि प्रेस करना है ताकि अच्छे से फ कचोड़ी हमारे के अच्छे से गोल बनी है अब कचोड़ी को हम सेख लेंगे कचोड़ी को हमें मंदी गैस पर ही सेखना है ज्यादा गरम नहीं करना है और को हमने हलका ही गरम किया है और जब हमारे कचोड़ी थोड़ी सीख जाएंगी तब हम गैस मीडियम करेंगे अब हम थोड़ी गैस तेज कर लेंगे ताकि कचोड़ी हमारे अच्छे से करारी हो जाएं कि देखें कचोड़ी मारे फूल चुकी है और इन्हें मंदी गैस पर सेखना है अच्छे से अच्छे से अच्छे से धीमी धीमी गैस पर अच्छे से करारी हो जाएंगी और ने थी थोड़ी थोड़ी देर में पढ़ते रहें अच्छे से थोड़ी थोड़ी देर में पढ़ते रहेंगे और गैस हमने मीडियम ही रखे हुई है अगर हम तेज करेंगे तो कचोड़ी हमारे चल जाएंगी और यह करारी नहीं होंगी तो इसे हम बंदी गैस पर ही इसलिए से करें हैं कि देखें कि इसे मंदी के इस पर इसे करें हैं इने पल्ट पल्टते रहेंगे यह देखें कि कचोड़ी हमारे सिख चुकी है इनने निकाल लेंगे और आप इनहें हैं यह देखे कचोड़ी हमारे कित्ते अच्छे से फूल के करारी बनी हैं और आपको हमाई वीडियो पसंद आये तो हमाई चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें कमेंट्स करें सेर करें और आगे मिलते हैं नई वीडियो